है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Good Morning Swadesh. और इस शो में आगे हम बात करेंगे कि ग्लोबल मार्केट से कैसे संकेत मिल रहे हैं और इसी के साथ ही साथ ढेर सारी खबरों पर चर्चा भी करेंगे और कमोडिटी मार्केट का पूरा अपडेट और ब्रोकरेज रिपोर्ट भी आपके सामने अगले आधे घंटे में लेकर आएंगे। आ, शो की शुरुआत करेंगे सबसे पहले एशियाई बाजारों से और आज भी आ, अच्छी शुरुआत दिखाई दे रही है तमाम इंडाइसेस में। GIFT Nifty अगर देखेंगे तो उस वक्त 19,850 के पास कारोबार कर रहा है, करीब 18 अंक ऊपर। हांगकांग कोरिया के बाजार भी आ, हरे निशान में ही हैं, करीब 2% की मजबूती दिखाई दे रही है हांगकांग के बाजारों में। जापान के बाजार 400 अंक ऊपर हैं और चीन के बाजार भी हरे निशान में करीब आधा परसेंट की शुरुआत वहां पर भी दिखाई दे रही है। तो GIFT Nifty भी आ, अगर आपकी स्क्रीन पर लाएंगे हम, यहाँ पर भी आ, अच्छी शुरुआत दिखाई दे रही है, हरे निशान में शुरुआत होती हुई GIFT Nifty की भी। तो इस वक्त तमाम एशियाई बाजार के संकेत तो पॉजिटिव मिल रहे हैं, लेकिन बाकी ग्लोबल मार्केट से संकेत कैसे दिखाई दे रहे हैं ये भी एक बार समझ लेते हैं। हमारे साथ मुंबई स्टूडियो से विश्व मोहन जुड़ चुके हैं। विश्व मोहन, गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। आज अगर विदेशी बाजारों के संकेतों की बात करें तो आज भी ठीक ठाक ही संकेत दिख रहे हैं। अमेरिकी बाजारों में कल लगातार चौथे दिन तेजी दिखी, तीनों इंडेक्स ठीक ठाक तेजी के साथ बंद हुए। नैस्डैक जो टेक शेयरों से ड्राइव होता है ये इंडेक्स, और वहां पर अच्छी तेजी दिखी, करीब करीब पौन परसेंट की तेजी नैस्डैक में देखने को मिली है। डेटा की अगर बात करें तो अगर पीपीआई के डेटा आए प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स के, वहां पर जो महंगाई के नंबर्स थे वो अनुमान से ज़्यादा ज़रूर दिख रहे थे। हालांकि पिछले महीने के मुकाबले अगर तुलना करें तो वो कम थे। और आज नज़र रहेगी वहां पर सीपीआई डेटा की, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स डेटा की, जो एमओएम यानी मंथ ऑन मंथ के आधार पर 0.3% और ईयर ऑन ईयर के आधार पर 3.5% के आसपास वहां पर बढ़ोतरी का अनुमान लगाया जा रहा है। फेड के मिनट्स भी कल आए हुए थे, सितंबर महीने में जो बैठक हुई थी फेड की, उस मिनट से साफ संकेत मिले कि वहां के जितने भी अधिकारी है, फेड प्रेसिडेंट है अलग अलग रीजन के, वो यही कह रहे थे कि एक और ब्याज दरें बढ़नी चाहिए, लेकिन जब तक ब्याज जब तक बॉन्ड यील्ड ऊपर है तब तक ब्याज दरें बढ़ाने की जरूरत नहीं है। हालांकि कच्चे तेल में कल जिस तरह से गिरावट आई ये सऊदी अरब के उस बयान से कि वो बाजार में स्थिरता लाने के लिए कोशिश करेंगे, तो दो परसेंट की नरमी आई और उससे बॉन्ड यील्ड पर भी दबाव बना। साथ ही जो सेफ हेवन एसेट्स पर फोकस ज्यादा है, इससे भी बॉन्ड यील्ड में नरमी है, चाहे वो गोल्ड हो या फिर बॉन्ड में लोगों का इन्वेस्टमेंट हो रहा है। हम जानते हैं कि बॉन्ड यील्ड के जो प्राइसेस और यील्ड में इन्वर्स रिलेशन होता है, तो प्राय अगर बॉन्ड में लोग निवेश कर रहे हैं तो यील्ड में नरमी यहां पर देखने को मिली है। यूरोप के बाजारों की बात करें तो वहां पर हालांकि सुस्त क्लोजिंग सुस्त वहां पर ट्रेड देखने को मिला था, एक दायरे में ट्रेड देखने को मिला, लेकिन ब्रॉडर इंडेक्स जो स्टॉक 600 था वहां पर तेजी जरूर देखने को मिली है। तो और एशियाई बाजारों की भी आज शुरुआत कहें तो ठीक ठाक हुई है। तो कुल मिलाकर संकेत आज भी अच्छे ही दिख रहे हैं और ज़्यादातर फ्रंट पर जो घरेलू बाजार के हिसाब से जो क्यूज होने चाहिए वो मजबूती दिख रहे हैं। तो उम्मीद की जा रही है कि आज का भी सेशन भारतीय बाजारों के लिए अच्छा रहेगा। पूजा।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया विश्व मोहन आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो आज के लिए भी संकेत अच्छे ही नजर आ रहे हैं। जो तेजी थी यूएस के बाजारों में वो आगे भी जारी रहते हुए दिखाई दी और बाकी सारे जो सेगमेंट हैं वहाँ से भी कुछ नेगेटिव सेंटिमेंट्स नहीं दिखाई दे रहे हैं। और उसके ऊपर सऊदी के तरफ से ये बयान है कि कच्चे तेल में जो स्टेबिलिटी है वो बनाए रखने की कोशिश करेंगे, तो वो भी भारतीय बाज़ारों के लिए काफ़ी पॉजिटिव है। तो ये कुछ तीन चार बातें हैं जिसकी वजह से आज हम देख रहे हैं कि एशियाई बाज़ारों की शुरुआत भी अच्छी हुई है और भारतीय बाज़ारों के लिए भी ये अच्छे संकेत ही हैं। एक बार एफ I और डी I के आंकड़े डाल लेते पर नजर डालते हैं और यहाँ पर भी कैश मार्केट में एफ I S ने बिकवाली की है, लेकिन आंकड़ा छोटा है। पिछले कुछ दिनों से जिस तरीके से हम बिकवाली का आंकड़ा देख रहे थे, आज उतनी बिकवाली नहीं है। 421 करोड़ की बिकवाली यहाँ पर देखने को मिल रही है। डी I S की तरफ से हालांकि लगातार सपोर्ट बना हुआ है और 1000 करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है उनकी तरफ से। इंडेक्स फ्यूचर में भी एक खरीदारी का ही नंबर है 1120 करोड़ का एफ I S की तरफ से, लेकिन इंडेक्स ऑप्शन में देखेंगे तो 23,154 करोड़ की बिकवाली एफ I I करके गए। तो ये कुछ आंकड़े हैं एफ I S की तरफ से। और आज हम देखेंगे कि निफ्टी की वीकली एक्सपायरी भी है, उसको देखते हुए भी आज उतार चढ़ाव कुछ रह सकता है, लेकिन समझना होगा कि ये जो डेटा निकल कर आ रहे हैं और ग्लोबल मार्केट से जो संकेत मिल रहे हैं उनको देखते हुए फिर आज भारतीय बाजारों के लिए अहम स्तर क्या होंगे। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आदित्य अरोड़ा जुड़ चुके हैं। Aditya, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो आज सबसे पहले तो निफ्टी और बैंक निफ्टी पर बताइए किस लेवल पर नजर रखें। आदित्य, आपको आवाज आ रही है?
Hello hello very good morning Pooja ji.
जी।
देखिए, निफ्टी बैंक निफ्टी ने अच्छा खासा बेस बना दिया है, uh, जहाँ पे इसराइल की वॉर की खबर आई थी उसी दिन बाजार ने बॉटम बना के, पैनिक बॉटम बना के ऊपर आया। तो तो 19700 19800 बेस है यहाँ। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि बाजार यहाँ ही कंसोलिडेट करेगा और 100 पॉइंट की तेजी और हो सकती है 19900, तो पॉजिटिव बायस रहेगा।
हम्म, ओके, तो 99,900 तक की तेजी यहाँ पर आ सकती है। मोमेंटम पॉजिटिव है निफ्टी के लिए, खरीदारी करके चलिए। इसके अलावा किन शेयरों में ट्रेड करने की सलाह देंगे आप आदित्य आज?
अभी ऑटो सेक्टर में अच्छा ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। थोड़े दिन पहले एस्कॉर्ट्स ने अच्छी तेजी दिखाई थी। आज टू व्हीलर स्पेस में लग रहा है कि अच्छा ट्रैक्शन बन सकता है, तो हीरो बाय कर सकते हैं 3100 में, 2900 रहेगा स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा तीन three thousand three hundred to three four nine zero. Second रहेगा मैकडॉवेल, अच्छे कंसोलिडेशन के बाद वापस एक नए अप ट्रेंड की शुरुआत कर रहे हैं, तो मैकडॉवेल को खरीद सकते हैं 1051 में, 1000 का रहेगा स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा 1100 टू 1200।
ओके, थैंक यू आदित्य ये रणनीति सुझाने के लिए। तो मैकडाउल यानी कि यूनाइटेड स्पिरिट्स और हीरो मोटोकॉर्प में खरीदारी करने की सलाह आदित्य की तरफ से। आगे बढ़ेंगे और बात करते हैं खबरों वाले शेयर्स और आज के लिए अहम ट्रिगर्स की। हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। शरद, गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले टीसीएस के बारे में हम बात करने वाले हैं Q2 नंबर्स के। अब याद रखिए देश का सबसे बड़ा सॉफ्टवेयर कंपनी और सबसे पहला अर्निंग्स जो है स्टार्ट हुआ है निफ्टी का और आईटी सेगमेंट से। अब यहाँ पे देखें तो overall mix set of numbers देखने मिले हैं। हालांकि जो डिमांड कमेंट्री आई है एटलीस्ट थर्ड क्वार्टर के लिए वो थोड़ी वीक रही है। अगर आप मार्जिन्स की बात करें तो थोड़ी सी इंक्रीज ज़रूर आई है, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 50 बेसिस पॉइंट से ज़्यादा का सीक्वेंशियली ग्रोथ आया है। डील विन देखें तो वो ऑलमोस्ट सेवन क्वार्टर के हाई पे है, लेकिन जो बायबैक है सबसे बड़ा न्यूज़ वो फोकस करेंगे। यहाँ पे सत्रह हज़ार करोड़ का बायबैक आया है। बायबैक का प्राइस क्या है वो है four thousand one hundred and fifty rupees per share. और ओवरऑल अगर स्ट्रीट एस्टिमेट्स के बारे में बात करें तो वो जो है लोअर देन एस्टिमेट्स देखने मिला है। वो नंबर्स की बात करें तो मार्जिन ऑफ पैट में बीट हुई है एस्टिमेट्स, लेकिन जो टॉप लाइन है जहाँ पे डॉलर रेवेन्यू भी जो है डीग्रोथ दिखाया है आपके तेरह क्वार्टर्स के बाद, तो उसके कारण जो है overall mix set of numbers देखने मिले हैं। इम्पैक्ट जो है थोड़ी नेगेटिव देखने मिल सकती है स्टॉक में शुरुआती दर में। डेल्टा कॉर्प के बारे में बात करें तो largely flat set of numbers देखने में, लेकिन एक इंपॉर्टेंट कमेंट्री आई है नोट्स टू अकाउंट्स में, जहां पे कंपनी कह रही है कि आगे जाते हुए प्रोविजन जो है अपने इन्वेस्टमेंट दो कंपनी है उसमें नहीं करने वाली है, और ये दो वही कंपनी है जहां पे जीएसटी के नोटिस भी आए हैं, क्योंकि उनका मानना है कि लीगल जो है रिप्रेजेंटेशंस वो कर सकते हैं जीएसटी नोटिस के अगेंस्ट। जैगल प्रीपेड जो कंपनी है Q1 नंबर्स आए हैं, क्योंकि हाल ही में लिस्टेड कंपनी थी, largely weak set of numbers आए हैं। लेकिन अगर ऑपरेशनल अपडेट की बात करें तो 16 विनियर्ड्स जो है आपके वाइन वाली कंपनी है, वाइन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और रिटेलर है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग नंबर्स देखने मिले। ओन ब्रांड रेवेन्यू सेगमेंट में 14% का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ आया है। पतंजलि फूड्स के बारे में बात करें तो Q2 अपडेट्स जो है largely weak set of numbers देखने मिले हैं, और जो एडिबल ऑयल सेगमेंट है यहाँ पे सिंगल डिजिट ग्रोथ देखने मिली है। अब इसका इम्पैक्ट जो है प्राइसिंग प्रेशर के कारण हुआ है, तो ओवरऑल वीक है। इसके अलावा Q2 नंबर से बात करें तो सिग्नेचर ग्लोबल और सामी होटल्स, इन दोनों कंपनीज ने जो है largely weak set of numbers जो है डिलीवर किए हैं।
ओके, थैंक यू शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो आ, ये कुछ नतीजे थे आ, जिस पर कि हम बात कर रहे थे, लेकिन इसके अलावा कुछ खबरों वाले शेयर्स भी हैं आ, जिन पर एक बार नज़र डाल लेते हैं। शरद, ये जो बिजनेस अपडेट आ रहे हैं और क्वार्टरली नतीजे हैं, उसके अलावा और कौन-कौन सी खबरें आई हैं?
जी बिल्कुल पूजा, तो सबसे पहले ग्रासिम को लेंगे फोकस में और यहाँ पे वो कंसिडर करने वाले फंड रेज 16 अक्टूबर को। बाजार का मानना है कि ये फंड रेज जो है कैपिटल इन्फ्यूजन वोडाफोन आइडिया में होगा, लेकिन जो एनालिस्ट का मानना है कि यहाँ पे जो है वो अपनी पेंट्स बिजनेस में जो है वो इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो वहाँ पे फिर ओवरऑल डेट लेवल्स भी कम देखने मिल सकता है। और अरबिंदो फार्मा में जो है ओवरऑल एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखने मिल सकता है, क्योंकि जो बायोलॉजिक्स का मार्केट है सीएमओ का, उसमें वो फोरे कर रहे हैं, उसमें वो जा रहे हैं और उनकी सब्सिडरी ने जो है एक लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है मर्क के साथ। अब ये क्या होगा कि एक मीडियम टर्म ग्रोथ इंजन होगा, तो यहाँ पे जो है बुलिश नज़रिया देखने मिल रहा है। सितंबर शेयर होल्डिंग पैटर्न ये बहुत एक इंपॉर्टेंट कैटेगरी होता है चेक करने का, जहाँ पे बड़े इन्वेस्टर्स जो है मिड कैप कंपनीज में एंटर करते हैं, उनके वेरियस आइडेंटिटीज रहते हैं। तो गोकुलदास एक्सपोर्ट्स में नया एंट्री आया है कैटरमन वेंचर्स का। ये नारायण मूर्ति जो इन्फोसिस के फाउंडर है उनके कंपनी है, यहाँ पे उन्होंने 1.12% स्टेक का नया एंट्री देखने मिला है। और वही अगर टीटी के हेल्थ केयर के बारे में बात करें तो यहाँ पे एबैकस ग्रुप यानी कि सुनील सिंघानिया प्रमोटेड ग्रुप में जो है ऑलमोस्ट 1.13% स्टेक देखने मिली है। जीएमआर एयरपोर्ट्स भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे जो है मीडिया रिपोर्ट्स आ रही है कि 4000 करोड़ की जो लोन है एक फाइनेंस कंपनी से, कंस्ट्रक्शन फाइनेंस कंपनी से कंपनी ने लिया है वाइजैग एयरपोर्ट के लिए, जो एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है। और स्टर्लिंग विल्सन रिन्यूएबल के बारे में बात करें तो यहाँ पे रिपोर्ट्स आ रही है कि कंपनी ने 217 करोड़ का पेमेंट जो है डेट की ऑब्लिगेशन कर पे करने के लिए उसको मिस आउट किया है। टोटल ऑब्लिगेशन 426 करोड़ का था सितंबर में। और इसके अलावा जो लिक्विडिटी क्रंच आई है क्योंकि इन्वोकेशन हुई है बैंक गारंटीज में, उसके कारण जो है स्टॉक में नेगेटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है। और आखिर में मेड प्लस हेल्थ के बारे में बात करूंगा, जहां पे 1200 करोड़ का फंड रेज का जो है अप्रूवल आ गया है बोर्ड से। अब ये इक्विटी या डेट दोनों तरीके से हो सकता है।
ओके, थैंक यू शरद ये सारी जानकारी देने के लिए। तो ये तो कुछ खबरों वाले शेयर्स थे जिस पर कि आपको नजर रखनी है। चलिए नजर डालते हैं ब्रोकरेज हाउस के रिपोर्ट्स पर। हमारे साथ आशीषा जुड़ चुकी है पूरा अपडेट लेकर। आशीषा गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी हाँ, सबसे पहले सनटेक रियल्टी पर जेफरीज की एक रिपोर्ट आई है जहां उन्होंने खरीदारी की राय बरकरार रखी है। टारगेट प्राइस जो पहले 415 रुपीस प्रति शेयर था वो अब बढ़ाकर 555 रुपीस प्रति शेयर कर दिया है। जेफरीज का मानना है कि कंपनी अच्छा ग्रोथ रिपोर्ट कर सकती है। गवर्नमेंट अफोर्डेबल हाउसिंग को पुश दे रहा है और करीब करीब 75% कंपनी का रेवेन्यू इस सेगमेंट से आता है, जिसके चलते ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स अब बढ़।
जी जी आशीषा, थोड़ा टेक्निकल दिक्कतें आ रही हैं आपके पास, हम दोबारा से जुड़ेंगे, लेकिन जैसा कि हम आपको बता रहे थे कि टीसीएस के नतीजों पर कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, उसमें मॉर्गन स्टैनली ने इक्वल वेट की राय दी है और टारगेट प्राइस घटा दिया है, 3730 से घटाकर 3590 का टारगेट देख रहे हैं टीसीएस पर, क्योंकि उनका कहना है कि अनुमान से कमजोर नंबर्स यहाँ पर देखने को मिले टीसीएस की तरफ से, इस वजह से टारगेट प्राइस घटा दिया है, लेकिन ऑर्डर बुक जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। नोमुरा की तरफ से भी टीसीएस पर रिड्यूस की ही राय आ रही है, वहां पर भी टारगेट प्राइस घटाया है, 3040 से घटाकर 330 का टारगेट नया देख रहे हैं। और इसके अलावा इंक्रेड की भी टीसीएस पर राय आई है, होल्ड की राय दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर टारगेट 3628 से 3625 से बढ़ाकर 3628 कर दिया है, मामूली बढ़त यहाँ पर देखने को मिली है। इसके अलावा भी बीपीसीएल पर रिपोर्ट की बात करें तो सिटी की रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय बरकरार रखे हुए हैं, टारगेट प्राइस देख रहे हैं चार सौ पैंतालीस रुपए प्रति शेयर का। और आखिर में बात करते हैं जोमैटो की, ये स्टॉक लगातार फोकस में बना हुआ है ब्रोकरेज रिपोर्ट्स की, और एक और पॉजिटिव रिपोर्ट आ रही है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से, खरीदारी की राय देख रहे हैं, टारगेट भी बढ़ा दिया 120 से बढ़ाकर अब 160 के नए टारगेट्स जोमैटो के लिए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो ये कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हैं जिस पर की नजर रहेगी हमारी। आ, और टीसीएस पर काफ़ी मिली जुली रिपोर्ट्स आ रही है, लेकिन ज़्यादातर रिपोर्ट्स हम देख रहे हैं नेगेटिव ही है, टारगेट्स घटाए हैं यहाँ पर ब्रोकरेज रिपोर्ट्स की तरफ से। लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और खबरों पर चर्चा करेंगे। गो फर्स्ट एविएशन स्पेस को से जुड़ी एक खबर निकल कर आ रही है, जिसमें कि गो फर्स्ट को खरीदने की रेस में अब जिंदल पावर का नाम सामने आ रहा है। ET Now Swadesh को ये एक्सक्लूसिव जानकारी मिली है और उसके मुताबिक गो फर्स्ट को खरीदने के लिए जिंदल पावर ने ईओआई जमा करा दी है। डिटेल्स के लिए चलते हैं अंकुर मिश्रा के पास। अंकुर बताइए।
जी हाँ, गो फर्स्ट एयरलाइन का जो रिजोल्यूशन है वो फाइनल राउंड में पहुंचते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि सूत्र हमें यही बता रहे हैं कि जिंदल पावर ने एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट सबमिट किया है कंपनी को एक्वायर करने के लिए। सूत्र हमें यह भी बता रहे हैं कि जिंदल पावर को प्रोस्पेक्टिव रिजोल्यूशन एप्लीकेंट के तौर पर चूज कर लिया गया। अब इसका मतलब यही है कि एक बार चूंकि अब ये पीआरए बन गया है तो प्रोस्पेक्टिव रिजोल्यूशन एप्लीकेंट होने के नाते इसको कंपनी की डेटा, इंफॉर्मेशन, ये सब एक्सेस मिल जाएंगे। तो फाइनल बिड सबमिट करनी है या नहीं, या कितने पे बिड सबमिट करनी, ये सारा जो फैसला है वो आंका जाएगा जिंदल पावर द्वारा। तो ये तो कुछ दिनों में ये प्रक्रिया चलेगी और साथ ही लेंडर्स बाद में फाइनल बिड सबमिशन के लिए बोल सकते हैं। यहां पर नोट करने वाली बात यह भी है कि ये इकलौता पीआरए है, क्योंकि बाकी जो दो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आए थे वो लेंडर्स ने रिजेक्ट कर दिए हैं, तो इकलौता प्रोस्पेक्टिव रेजोल्यूशन एप्लीकेंट है जिंदल पावर। जिंदल पावर जो कंपनी है वो नवीन जिंदल और उनके फैमिली की प्राइवेटली ओन्ड कंपनी है, जिसके द्वारा ये बिड सबमिट की गई है। और साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे फाइनेंशियल क्रेडिटर्स के डेट की बात करें तो करीब ये 11,600 करोड़ रुपए के आसपास है। और यहाँ पर lead creditors Bank of Baroda, Central Bank of India ये बिल्कुल चाहेंगे कि बहुत ही जल्द गो फर्स्ट एयरलाइन को रिजोल्यूशन मिल जाए। और अभी के लिए जो पहला कदम उठाया है वो जिंदल पावर ने उठाया है।
बहुत बहुत शुक्रिया अंकुर आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। चलो चलिए अब आगे बढ़ेंगे और एक और बड़े अपडेट की तरफ और इवेंट की तरफ आपको लिए चलते हैं। फिल्म इंडस्ट्री में इस वक्त जो बेहतरीन काम हो रहा है उसे सम्मान देने के लिए फिल्म फेयर अवार्ड तैयार किया गया है और इस बार फिल्म फेयर ने गुजरात टूरिज्म के साथ आ, हाथ मिलाया है, उनके साथ करार किया है और इस कड़ी में टाइम्स ग्रुप के एमडी विनीत जैन की ओर से फिल्म फेयर राउंड टेबल का आयोजन किया गया। इस राउंड टेबल में गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल और पर्यटन मंत्री श्री मुलुभाई बेरा सहित गुजरात सरकार के बड़े अधिकारियों ने हिस्सा लिया। इस दौरान फिल्म इंडस्ट्री के कई दिग्गज भी सिनेमा पर चर्चा करने के लिए मौजूद रहे।
On behalf of Filmfare, it gives me immense pleasure to extend a warm welcome to all our distinguished guests today. We are privileged to have in our midst the Honorable Chief Minister of the vibrant state of Gujarat, Shri Bhupendra Bhai Patel, the Honorable Minister of Tourism for Gujarat, Shri Mulubhai Bera, along with other esteemed representatives of the Government of Gujarat. Your presence here signifies the unwavering support and enthusiasm Gujarat holds for the film industry. I would also like to extend a hearty welcome to our distinguished filmmakers from the industry who have graced us with their presence. Your creative brilliance continues to shape the Indian entertainment industry. For the last 70 years, the Filmfare Awards have served as a symbol of excellence, acknowledging and celebrating the remarkable accomplishments of talent within our film industry. Filmfare today is proud to be a facilitator in bringing together the entertainment industry and a canvas like Gujarat for painting your stories on. The cultural richness, vibrant landscapes, access to skilled manpower, and the warmth of its people will provide the perfect backdrop for filmmakers and their craft.
I think uh, the key highlight was the earnestness with which uh, the Gujarat government presented the policy and presented more than the policy, its intention to engage with the film industry of Bombay and uh, uh, um, make Gujarat um, a part of their movies, of our movies. Uh, the earnestness was very touching. Uh, there are many, many things that are good in the film policy that they have. Uh, they are also looking at their own cultural heritage in a, uh, in a way uh, that is going to be positive for cinema. Those, that is good. But I think uh, there is also a sense of accessibility.
with the government. So when filmmakers go to a place, they feel uh, the government can be a problem for them. This government seems like the solution for them. I think th- that was the, my key takeaway from this meeting.
For your next few films, will you consider Gujarat as the destination for filmmaking?
Uh, I, uh, I mean, there is an opportunity and a, a issue over here as far as Gujarat is concerned. It's one of the states that I have traveled least in. Uh, I have to admit that I don't know many things about Gujarat, but I'm very, therefore, also eager to go there and to uh, see the place. I'm sure that the people are very, I have always had very good experience working with Gujaratis per se. So I'm sure that the people, the workforce will be very good and progressive and, and participative over there. But as far as the locations are concerned, I'm looking forward to going there on my own and having a look. And uh, hopefully I will be shooting there soon.
Uh, one final question. The this is a precursor to the Filmfare. Uh, what is the one thing that you really look forward to uh, at the Filmfare Awards?
Um, I look forward to the hosting, uh, the bonhomie of the film industry, because it's a intimate uh, event, the Filmfare. It's not uh, so the film industry is kind of present in one room all together, and there's a feeling of great bonhomie. It's almost like a family sitting together.
चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही।